हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Akhilesh Study Centre में। तो साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, हम क्लास टेंथ के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न दिए थे और हम आप लोग को उसको सोल्व करके भी बताए थे। तो आज हम इस वीडियो में आप लोग को purn varg vidhi बताएंगे, जो कि बहुत ही सिंपल विधि है और ये एग्जामिनेशन ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट भी है। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखना ताकि आपको सभी चीजें समझ में आए। जैसा कि आप सभी को पता है, हम इससे पिछले वीडियो में जो है प्रश्न क्रमांक वन का पहला प्रश्न हम सोल्व करके बता दिए थे और आज हम आप लोग को इसका सेकेंड पार्ट को सोल्व करके बताएंगे। और ये एक्सरसाइज आपको चार पॉइंट तीन का पहला प्रश्न का सेकेंड प्रश्न मिलेगा सोल्व करके, चूंकि हम इससे पहले वीडियो में जो है हम आपको एक प्रश्न सोल्व करके बता दिए थे और आज हम इसका सेकेंड पार्ट को सोल्व करेंगे। तो आपको बिना स्किप किए लास्ट तक देखना, मैं आपको जेन्युइन तरीके से बताऊंगा कि आप इसको किस तरीके से सोल्व कर सकते हैं। तो आइए हम वीडियो को सिस्टमेटिक तरीके से शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्वेश्चन को लिख लेते हैं। यहाँ हमारा क्वेश्चन दिया गया है टू एक्स स्क्वायर माइनस में एक्स माइनस में फोर इक्वल में जीरो। तो देखिए पूर्ण वर्ग बनाने के लिए आगे जो भी संख्या रहती है उस संख्या का पूरे समीकरण में हम भाग दे देते हैं। फिलहाल हमारे पास दो है तो हम पूरे समीकरण में दो का भाग देंगे। यदि हमारे पास तीन रहता तो पूरे समीकरण में हम तीन का भाग देते हैं। चूंकि हमारे पास क्या है, दो है, इसीलिए हम इस पूरे समीकरण में दो का भाग देंगे। तो चलिए हम दो का भाग यहाँ पर दे देते हैं। तो देखिए जो कैंसिल आउट हो रहा है उसको कैंसिल कर सकते हैं आप। यहाँ पे हमारे पास क्या बच गया, यहाँ हमारे पास रह गया एक्स स्क्वायर माइनस एक्स बटे दो को मैं वन बाई टू एक्स लिख सकता हूँ, माइनस फोर बाई टू को मैं लिख सकता हूँ टू, क्योंकि फोर में टू का अगर भाग देते हैं तो टू आता है। जीरो में किसी भी संख्या का भाग देते हैं उसका, उसका भागफल जीरो होता है। अब क्या करना है, देखिए अगला step, x square minus one by two x minus two. अब देखिए वन बटे टू का आधा का स्क्वायर दोनों तरफ क्या करना है, प्लस करना है। तो मैं एक सिंपल तरीका बता देता हूं कि एक बटे दो का आधा का स्क्वायर कर लीजिए, एक बार प्लस कीजिए, एक बार माइनस कर लीजिए। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, अभी दूसरे तरीके से बता रहा हूँ, चूंकि अगले वीडियो में आप लोग को दूसरे तरीके से बताए थे, चूंकि आपको समझना है, समझने के लिए जो आप किसी भी तरीके से समझ सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख दिया वन बाई टू का आधा, आधा का मतलब होता है एक बट्टे दो का वर्ग करना है। तो एक को एक से गुना कर देंगे एक, दो को दो से गुना करेंगे तो चार, यानी एक बट्टे चार का स्क्वायर एक बार प्लस करेंगे और एक बार हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे एक बट्टे चार का स्क्वायर इक्वल में क्या लिखेंगे, जीरो। तो अब देखिए हम इसको आगे सरल कर लेंगे। अब इसको आगे हम सरल करेंगे एक्स स्क्वायर, ठीक, यहाँ पे क्या है प्लस है तो plus a square plus b square उसके बाद A square plus B square, यहाँ पे क्या है, माइनस है, माइनस टू इंटू ए का मान। तो देखिए मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, वन बाई टू को वन बाई फोर लिख सकता हूँ ना, वन बाई फोर। देखिए टू वन जा टू, टू टू जा फोर, कटाने के बाद वन बाई टू ही आएगा। उसके बाद हमारे पर हमारे पास क्या रह जाएंगे, फिर माइनस का टू रह जाएंगे, तो माइनस का टू हम यहाँ पर लिख देंगे। फिर माइनस तो माइनस वन का स्क्वायर करेंगे तो वन, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह, इक्वल में जीरो है तो जीरो। अब देखिए आगे हम सोल्व कर लेते हैं एक्स स्क्वायर। अब देखिए A square plus B square minus two A B, तो यानी इसका जो रोल प्ले करता है, इसका रोल प्ले करता है A square minus A minus B का होल स्क्वायर का रोल प्ले करता है। और हम लोग को पता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर का रोल प्ले करता है, इतना बराबर सूत्र क्या होता है, A square plus B square minus में टू ए बी। तो हम इसके रूप में दिया गया है तो वापिस हम इसके रूप में लिख सकते हैं, तो हम इसके रूप में लिखेंगे। तो लिखना है यहाँ पे माइनस का वन बाई फोर का होल स्क्वायर, उसके बाद फिर क्या रह गया, माइनस का टू और माइनस का वन बाई माइनस का वन बाई सोलह। अब देखिए यदि हम माइनस कॉमन ले लेते हैं, अगर हम माइनस कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास क्या रहेगा, हमारे पास रहेगा यहाँ पे माइनस टू माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस वन बाई सोलह, ये हो जाएगा। आगे हम इसको अब सरल कर लेंगे, x minus one by four का होल स्क्वायर माइनस, देखिए यहाँ पे सोलह है, अगर हम इसका भिन्नक जोड़ कर लेते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, सोलह दूना बत्तीस प्लस में एक बट्टे में सोलह, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर माइनस बत्तीस और एक तैतीस बट्टा में सोलह, और इसके इक्वल में जीरो चल रहा तो हम जीरो भी लिखना भूल गए थे, हम लिख दिए यहाँ पर, यहाँ पर जीरो लगा हुआ है ही। तो आप देखिए हम क्या करेंगे, ये माइनस का है, माइनस का तैतीस बटे सोलह माइनस का है, जीरो के इस तरफ ट्रांसफर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। तो x minus one by four का होल स्क्वायर और इधर क्या आ जाएगा, प्लस में आ जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए स्क्वायर को हटाते हैं तो दूसरी तरफ क्या चढ़ जाती है, रूट चढ़ जाती है। तो हम यहाँ पर क्या चढ़ा देंगे, रूट चढ़ा देंगे। तो चलिए हम यहाँ रूट चढ़ाते हैं, x minus one by four root under तैतीस बट्टे सोलह, और जब भी रूट में चढ़ता है तो प्लस माइनस में चढ़ जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x minus one by four प्लस माइनस, चूंकि तैतीस का रूट तो कंप्लीट निकलता नहीं है इसलिए हम तैतीस को सेम टू सेम लिखेंगे। सोलह का रूट निकालते हैं तो चार आता है। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक बार प्लस में लिखेंगे, एक बार माइनस में लिखेंगे। प्लस माइनस का मतलब यही होता है कि एक बार प्लस में लिखना है, एक बार माइनस में लिखना है। तो चलिए हम इसको एक बार प्लस में और एक बार माइनस में लिख लेते हैं। तो लिखेंगे x बराबर रूट अंडर तैतीस बटे फोर, माइनस का इस तरफ आएगा तो प्लस का वन बाई फोर। अगर इसको हम आगे सरल करेंगे तो रूट अंडर तैतीस प्लस में वन बटे में फोर, इसका एलसीएम लेकर अगर आप सरल करते हैं तो आपको इतना इसका परिणाम मिलेगा। तो एक बार प्लस में लिए थे, अब एक बार हम माइनस में ले लेंगे, यहीं पे ले लेते हैं। एक्स को रखेंगे माइनस का रूट अंडर तैतीस बटे चार, माइनस का इस तरफ आएगा तो प्लस का वन बटे फोर, एक्स बराबर माइनस का रूट अंडर तैतीस माइनस प्लस वन बट्टे में फोर, ये इसके दो मूल आ जाएंगे। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। यदि आप इस क्वेश्चन को एक बार फिर से देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं, आपको पूरा का पूरा सोल्यूशन यहाँ से मिल जाएगा। ये आप अगर चाहेंगे तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसका स्क्रीनशॉट दे देता हूँ ताकि आप अपने कॉपी में अच्छी तरीके से उतार सके। और यदि आपको समझ में नहीं आया हो तो आप इस वीडियो को फिर से एक बार देखें ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो ये रहा आपका पहला स्क्रीनशॉट, उसके बाद ये रहा आपका सेकंड स्क्रीनशॉट। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, जिस वीडियो पर आपको डाउट हो तो उस वीडियो के नीचे आप हमें कमेंट करना, क्योंकि हम इससे पिछले वीडियो में कई सारे विभिन्न प्रकार की वीडियो दिए हैं। साइंस का वीडियो दिए हैं, मैथ का वीडियो दिए हैं, संस्कृत का वीडियो दिए हैं, हिंदी का वीडियो दिए हैं। आपको जो भी चीज की वीडियो देखनी हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए, आप सभी वीडियोज को क्रमवाइज देख लीजिए ताकि आपको जो है एग्जाम में किसी भी प्रकार का कोई डर ना रहे। और मैं चाहता हूं कि हमारे जो भी व्यूवर हैं, जो भी स्टूडेंट हैं, अगर वो कमेंट करते हैं तो मैं उस पर पर्टिकुलर वीडियो दूंगा ताकि हमारे स्टूडेंट को किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना हो। तो मिलते हैं फिर हम नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।